हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम dual bootable pendrive कैसे बना सकते हैं, यानी कि एक ही pendrive में हम दो दो विंडो कैसे डाल सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगी ISO इमेज और एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरे पास ये दो सॉफ्टवेयर शो हो रहा है। मेरा सिस्टम जो है वो 64 बिट है, इसलिए मैं 64 बिट सॉफ्टवेयर ओपन किया है मैंने। इसके बाद आपको अपनी pendrive सेलेक्ट करनी है। अगर pendrive शो ना हो तो यहाँ से रिफ्रेश कर ले इसे।
नेक्स्ट जो स्टेप है, अब यहाँ पर हम ऑटो फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे और फॉर्मेट टाइप भी सिलेक्ट करेंगे। अगर हमें विंडो एक्सपी करनी है तो उसके लिए हमें जो ISO फाइल जैसे हम डाउनलोड करेंगे उसको एक्सट्रैक्ट करना होगा किसी फोल्डर में। उसके बाद हम, हम इसमें फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हैं। या अगर आप Windows 7 करना चाहते हैं या 10 या 8 करना चाहते हैं तो उसके लिए हम डायरेक्ट ISO इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम किसी अन्य ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए या किसी UBCD के लिए अगर हम कोई bootable pendrive बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें ISO इमेज की ज़रूरत होगी। जैसे कि हमें अगर लाइनक्स के लिए bootable बनानी है तो उसके लिए भी हमें ISO इमेज की ज़रूरत होगी। अगर हम UBCD के लिए bootable बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमें ISO इमेज की ज़रूरत होगी।
तो हम इसे सबसे पहले हम इसे Windows 7 के लिए bootable बनाएंगे। ये हमने इस इमेज सेलेक्ट की। अब हम यहाँ से इमेज सेलेक्ट करेंगे अपनी। मैंने अपनी इमेज सेलेक्ट करके ओपन कर दिया। अब यहाँ पे हमारी Windows 7 की जो इमेज हमने सेलेक्ट की थी वो शो हो गई है। अब हम गो पे जैसे ही क्लिक करेंगे, ये सबसे पहले हमें पूछेगा कि हमें इसमें जो भी डाटा है उसे इरेज करना है, हमने यस कर देना है। उसके बाद ये फॉर्मेट टाइप पूछेगा, हमने इसे भी यस कर देना है। अब हमारा जो ये प्रोसेस शुरू हो गया है। इसमें सबसे पहले इसको pendrive को फॉर्मेट करेगा और उसके बाद इसमें जो बूट की फाइलें होती हैं उनको लोड करेगा। उसके बाद जो हमारी ये विंडो की फाइलें हैं उनको कॉपी स्टार्ट हो जाएगी। जब तक ये डाटा कॉपी होता है मैं इस वीडियो को यहीं पे रोक देता हूँ। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं जॉब डन का मैसेज हो गया, यानी कि हमारी जो pendrive है वो bootable बन चुकी है। अब ये अब सिंगल बूट के लिए रेडी हो गई है, लेकिन हमें इसे ड्यूल बूट के bootable बनाना है तो हम इसमें एक और विंडो डालेंगे। तो अब की बार हमें ध्यान रखना है कि जो हमने ऑटो फॉर्मेट का ऑप्शन सेलेक्ट किया था अब की बार वो सेलेक्ट नहीं करना है।
अब हमने नहीं इसमें कोई फॉर्मेट सेलेक्ट करना, अब हमें नेक्स्ट जो भी विंडो करेंगे वो सिलेक्ट करनी है। हम इसमें अब विंडो टेन सेलेक्ट करेंगे, जो हमने पहले विंडो सेवन की थी सिलेक्ट, अब की बार हम इसमें विंडो टेन सेलेक्ट करेंगे ताकि मैं विंडो सेवन और विंडो टेन के लिए डुअल बूट पेन ड्राइव बना सकूं। अब मैं इसमें विंडो सेवन सेलेक्ट करता हूँ, window ten, window ten, window ten, window ten, ये रहा फोल्डर, फोल्डर, हाँ ये है फोल्डर। मैंने अपनी I S O image select कर दी। जैसे ये स-, ये हमारी इमेज शो हो गई और हमें गो पर क्लिक कर देना है। अब की बार भी सेम प्रोसेस चलेगा और जब तक ये प्रोसेस चलता है मैं वीडियो को रोक देता हूँ। अब यहीं पे अभी हमें कोई और तो नहीं, कुछ नहीं करना है, तो वीडियो रोक देता हूँ मैं यहीं पे। जैसा कि अब आप देख रहे हैं कि हमारी पेन ड्राइव रेडी हो गई है। अब हमारी पेन ड्राइव डुअल बूट के लिए रेडी हो गई है। अब इससे हम अपने पीसी में जिसमें हम विंडो करना, कराना चाहते हैं उसमें बूट करा सकते हैं।